नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है प्रदीप चौहान। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी। दोस्तों, महाराष्ट्र चुनाव में Congress को जिस बुरी तरह से हार मिली है, उसके बाद Congress कार्यकर्ताओं का जोश बहुत नीचे आया है। Congress के समर्थक भी बहुत मायूस हैं और एक बात Congress के अंदर, कार्यकर्ताओं के अंदर चल पड़ी है कि शायद 2029 की अभी हमें बात नहीं करनी चाहिए, अब हमें सीधा 2034 में ही होगा, कुछ तो होगा। ये मेरे हिसाब से बहुत खतरनाक सोच Congress के सपोर्टर और कार्यकर्ताओं के बीच बन रही है। इसको तुरंत अगर Congress ने नहीं रोका तो इसके नतीजे अच्छे नहीं होंगे, क्योंकि इसकी वजह है, मैं आपको बताता हूँ। वजह यह है कि 2029 में बहुत चांसेस हैं कि शायद बीजेपी की तरफ से प्रधानमंत्री का चेहरा नरेंद्र मोदी नहीं होंगे, कोई और होगा। और नए चेहरे के साथ भी अगर बीजेपी जीत जाती है तो 2034 में आप उम्मीद मत कीजिएगा कि 2034 में भी आप कुछ बदल पाएंगे। फिर तो 15-20 साल आगे जो नया चेहरा होगा उसके साथ चलना होगा। और गलती से अगर योगी आदित्यनाथ जैसा चेहरा आ गया तो इस देश में किस ध्रुवीकरण की तरफ मोड़ दिया जाएगा, ये आप सोच सकते हैं। और दूसरी बात, योगी आदित्यनाथ के पास उम्र भी है और उनकी राजनीति अमित शाह की राजनीति पर भी 21 साबित होती है, ये भी हमने देख लिया। तो इसलिए Congress को जो करना है 2029 में करना है, यानी कि अगर दो Mission 2029 में Congress सक्सेसफुल नहीं होती तो फिर आगे उम्मीद बहुत कम है। तो Congress को महाराष्ट्र के बाद हरियाणा से जो पहले ड्रबिंग मिली, हार मिली इतनी करारी, उसके बाद हरियाणा में मिली, तो बदलाव की ज़रूरत है। बहुत सारे लोग बहुत बदलाव बता रहे होंगे, आपने पिछले 3-4 दिन में देखे होंगे इतने सारे वीडियोस, अखबारों में पढ़ा होगा कि Congress को क्या-क्या बदलाव करने की ज़रूरत है। और वो हर चुनाव के बाद होता है। जब भी Congress कोई चुनाव हारती है सबसे पहले यही पोस्टमार्टम होता है। और जाहिर सी बात है पोस्टमार्टम करना भी ज़रूरी है, खास करके महाराष्ट्र हारने के बाद। लेकिन मैं जो आज आपके सामने कुछ पॉइंट रखता हूं, जिसका मैं आप यूं कह सकते हैं कि नौ सूत्रीय एक कार्यक्रम रख रहा हूं, नौ सूत्र रख रहा हूं, ये उनसे अलग है जो आपने अभी तक सुने हैं। वो उनसे ऐड कर सकते हो आप, इस, इन लोग मेरे पॉइंट्स को उनमें ऐड कर सकते हो, लेकिन ये बहुत अहम है अगर 2029 के लिए Congress को कुछ करना है। ये Congress की सीरीज़ का दूसरा वीडियो मैं आपके सामने लाया हूँ। तो कुछ सजेशन है, अगर आप में से कुछ Congress के लोग हैं देख रहे हैं तो ज़रा ये सजेशन आपको ठीक लगे तो पहुंचाइएगा ज़रूर। कुछ सजेशन है कि अगर Congress ने इन सजेशन में काम नहीं किया तो समझ लीजिए फिर टाटा बाय बाय बहुत देर तक करते रहनी पड़ेगी आपको। मेरा सजेशन नंबर, सुझाव नंबर पहला, Congress में बदलाव की शुरुआत कहाँ से होनी चाहिए? पहला सुझाव है जिसकी Congress को आज सबसे सख्त ज़रूरत है, और ये बहुत से लोगों ने बोला भी होगा, मैं इसको रिपीट कर रहा हूं क्योंकि ये बहुत अहम पॉइंट है। और पहला पॉइंट है जिम्मेदारी तय करना और उस पर एक्शन होना। हर बार आपने देखा होगा, राजस्थान हो, छत्तीसगढ़ हो, मध्य प्रदेश हो, हरियाणा हो, अब महाराष्ट्र हो, Congress चुनाव हारती है, दो चार दिन हल्ला गुल्ला होता है, उसके बाद शांति, कुछ नहीं होता। हरियाणा चुनाव को खत्म हुए एक महीने से ज्यादा का वक्त हो गया है। कंफर्म जीत थी, कंफर्म जीत मानी जा रही थी। शायद ही कोई और ऐसा राज्य था जहां Congress की जीत को इतना माना जा रहा था कि 70% शायद वोट अकेले Congress को मिल जाए, सीट मिल जाए, 70% अकेले Congress. उसके बावजूद Congress हारती है। एक महीने से ऊपर हो गया, कोई एक्शन नहीं, किसी की कोई जिम्मेदारी नहीं। भूपेंद्र सिंह हुड्डा आज भी विधानसभा के सेशन ज्वाइन कर रहे हैं। सिर्फ एक्शन ये हुआ कि लीडर ऑफ अपोजिशन अभी तक कोई Congress नहीं बना पाई। ना वहां के प्रदेश अध्यक्ष बदले गए, ना वहां के प्रभारी बदले गए, ना भूपेंद्र सिंह हुड्डा की कोई जिम्मेदारी तय की गई, ना शैलजा की कोई जिम्मेदारी तय की गई, ना रणदीप सुरजेवाला की कोई तय की गई। अब महाराष्ट्र में यही हाल हो गया और महाराष्ट्र में भी 4 दिन होने लगे, 3 दिन हो गए, किसी की कोई जिम्मेदारी नहीं। प्रदेश अध्यक्ष नाना पटोले ने ऑफर किया है, त्याग पत्र का ऑफर किया है, कम से कम इतना तो किया, हरियाणा वाले ने तो वो भी नहीं किया। और सीडब्ल्यूसी की बैठक बुलाई है 26, शायद एक आध दिन में, 28 तारीख की है शायद, उसमें डिस्कशन होगा फिर से हरियाणा और महाराष्ट्र में, और वही ढाक के तीन पात कि ये किया जाएगा वो किया जाएगा, होगा कुछ नहीं। सबसे पहला मेरा पॉइंट यही है कि जब तक Congress जिम्मेदारी तय नहीं करेगी और जिम्मेदारी तय करने के बाद जो उस जिम्मेदारी पे खरा नहीं उतरता, जब तक उस पर कोई एक्शन नहीं होगा, यानी जब तक आप ऊपर से नीचे तक कैडर को एक मैसेज नहीं दोगे कि अगर डिलीवर आप नहीं करोगे तो आप पार्टी के किसी काम के नहीं हो, तब तक Congress का जो चरित्र है वो बदलने वाला नहीं है। Congress का सबसे बड़ा दुश्मन है लथार्जिक एटीट्यूड, इनके नेताओं का लथार्जिक एटीट्यूड कि हुआ तो हुआ, नहीं तो जो वो पुरानी Congress है ना, वो उस Congress से निकल नहीं पा रहे।
कि थक हार के लोग हमारे पास ही आएंगे, ऐसा होगा नहीं, ऐसा अब नहीं होता। इसलिए बहुत ज़रूरी है जिम्मेदारी तय करना, और उस पर न सिर्फ जिम्मेदारी तय करना, एक्शन भी बहुत ज़रूरी है, जो अभी तक हरियाणा में नहीं लिया गया, जो अभी तक महाराष्ट्र में नहीं लिया गया। एक्शन होना बहुत ज़रूरी है। जितना किसी को प्रोत्साहित करना ज़रूरी है, अच्छे काम के लिए उसको शाबाशी देना ज़रूरी है, उतना ही डिलीवर ना होने पर सज़ा देना भी ज़रूरी होता है। सबसे पहला पॉइंट मेरा ये है। पॉइंट नंबर दो, Congress की जितनी राज्य सरकारें हैं उनका हिसाब किताब लेना बहुत ज़रूरी है। वो मैं इसलिए बोल रहा हूं कि चुनाव हरियाणा हो चाहे महाराष्ट्र हो चाहे कोई चुनाव हो, जो Congress शासित राज्य हैं उनकी नाकामियों को बीजेपी अपने चुनाव प्रचार का बहुत बड़ा हथियार बनाती है। उदाहरण के तौर पे जैसे मैं आपको हिमाचल का बताता हूं कि हिमाचल में जो आर्थिक संकट की स्थिति बनी, हालांकि कि राज्य सरकार इससे बिल्कुल मना करती है, लेकिन एक जो मैसेज गया कि यहाँ पर आर्थिक स्थिति बहुत ख़राब हो गई है, तनख्वाह देने के पैसे नहीं हैं, उसको प्रधानमंत्री से लेकर हर नेता बीजेपी का कैसे कैश करता है। आपने देखा होगा जहां लोगों से कहा जाता है कि Congress की गारंटियों पे भरोसा मत कीजिए, ये कह तो बड़ी-बड़ी बातें देते हैं लेकिन इनके पास तनख्वाह देने के भी पैसे नहीं होते हैं। और एक चीज़ और बीजेपी मोदी जी सब कुछ इस्तेमाल करते हैं, वो ये है कि Congress की गारंटियां पूरी नहीं होती। ये बात सही भी है, क्योंकि Congress की गारंटियां कब पूरी होती है, कब कैसे पूरी होगी, ये किसी को नहीं पता। इसलिए बेहद ज़रूरी है कि Congress हाईकमान हर चुनाव के बाद अपने इन राज्य सरकारों से हिसाब किताब ले कि आपने ये दस गारंटियां दी थी, इनका क्या हुआ, ताकि चुनाव प्रचार में आप इस्तेमाल कर सकें। जिसको बीजेपी आपके खिलाफ इस्तेमाल करती है वो दरअसल में आपके फेवर में जानी चाहिए थी चीज़ की देखिए ये मेरी कर्नाटक की सरकार है, ये हमने दस वादे किए थे और ये हमने दो साल में इतने वादे पूरे कर दिए, कहाँ कहाँ कितनी महिलाओं को फ्री पैसा मिल रहा है या क्या मिल रहा है क्या नहीं मिल रहा, ये सब आपको करना चाहिए। लेकिन होता Congress में इसके उल्टा है। उल्टा यह है कि देखिए आपको दिखा रहा हूँ, Congress के मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू कह रहे हैं कि फ्री बीज से इलेक्शन नहीं जीते जाते। एक ट्रिब्यून को दिए इंटरव्यू में उन्होंने ऐसा कहा है। और उधर हाईकमान वादे करती है कि हम महिलाओं को ये देंगे वो देंगे, वो गारंटियां करती हैं और मुख्यमंत्री कह रहे हैं फ्री बीज से इलेक्शन नहीं जीता जाता। ये तो होगी पहली बात। दूसरी बात, इस देश में अभी बीजेपी के खिलाफ सबसे बड़ा मुद्दा क्या उठा है Congress ने कि बीजेपी जो है वो लोगों को लड़ा रही है, कटोगे तो बटोगे के नाम पर लोगों में द्वेष फैला रही है, ये बात कह रही है ना, तो इसका मतलब ये है कि जहां आपकी सरकारें हैं वहां ऐसा नहीं होना चाहिए।
तभी लोगों को आप पे विश्वास आएगा। लेकिन ये वीडियो देखिए, एक वीडियो दिखाता हूं मैं आपको। ये ताज़ा वीडियो है हिमाचल का। बहुत सारे वीडियोस आपने हिमाचल के देखे होंगे, लेकिन इस वीडियो में देखिए किस तरह से एक कश्मीरी, दो कश्मीरी लोगों को वापस कहा जा रहा तुम हिंदुस्तानी नहीं हो, कश्मीर जाओ, यहाँ तक कहा जा रहा है। ये वीडियो देखिए।
तो मैं अपनी तरफ से आने आने नहीं दूंगी आपको।
नहीं आप वो ठीक बात है, नहीं आना चाहिए, लेकिन ये आपको नहीं बोलना चाहिए कि आप जय श्री राम बोलो।
हाँ। हाँ, बोलो आप।
सुनो मेरे सुनो मेरी बात।
आप बोलते कि हम हिंदुस्तान के हैं।
है ना हिंदुस्तान के, तो हम किस देश के हैं ये मुझे समझाओ।
हाँ हाँ।
अगर अगर अपने हिंदुस्तान में नहीं जाएंगे फिर कहाँ जाएंगे हम हिंदुस्तान के?
अगर हम हिंदुस्तानी नहीं है तो फिर कहाँ जाएंगे?
नहीं, हम हम यहाँ मुसलमानों को नहीं आने देंगे।
वो फिर वो रही वो फिर अलग बात है।
ये हमारा संगठन है और ये हमारी एकता है।
नहीं मजहब सुनो मेरी बात,
ना वो तो सही बात है, अगर आप
हाँ,
आप बोल रहे हिंदुस्तान में मत आओ, फिर हम कहाँ के हैं?
आप अपने कश्मीर में रहो।
तो कहाँ जाए हम, कहाँ जाए?
हाँ, कश्मीर किसका है? वो भी हिंदुस्तान का ही है ना।
है, होगा होगा, वो मैं नहीं मानती, होगा ना वो, पर आपको वहां ही रहना पड़ेगा।
वो फिर अलग बात है, हम कहाँ रहेंगे।
हाँ,
आप बोलते हैं हिंदुस्तान में मत आ जाओ, फिर कहाँ जाएंगे हम?
आप हमारे हिमाचल में नहीं आ सकते।
अच्छा ये बोला आप हिमाचल में नहीं आओ, ये मत बोलो हिंदुस्तान में मत आओ।
हाँ, नहीं आओगे, क्योंकि हमारा जो हिमाचल है ना वो है कट्टर हिंदुओं का।
अब आप बताइए, अगर ये बीजेपी शासित राज्य में होता, उत्तर प्रदेश जैसे राज्य में हो रहा होता तो समझ में आता बात। हिमाचल जैसे राज्य में जहां Congress शासन है वहां सरकार ये चीज़ें नहीं रोक पा रही है, तो फिर लोग कैसे विश्वास करेंगे? इसलिए बेहद ज़रूरी है कि Congress के मुख्यमंत्रियों से हिसाब किताब रखा जाए कि आपके स्टेट में क्या हो रहा है, जो Congress कह रही है, जिस आइडियोलॉजी पे Congress चल रही है, आप कहीं उसके खिलाफ तो नहीं चल रहे या उस पर आप काम कर रहे हो कि नहीं कर रहे हो, ये हिसाब किताब रखना बहुत ज़रूरी है। पॉइंट नंबर तीन, पॉइंट नंबर तीन ऐसा है जो शायद बहुत सारे लोगों को हजम भी ना हो और बहुत सारे लोग शायद इससे एग्री भी ना करें, लेकिन मुझे लगता है बहुत ज़रूरी है। उसकी मैं पहले छोटी सी भूमिका बताता हूँ क्यों ज़रूरी है। हरियाणा हो, महाराष्ट्र हो, आगे दिल्ली होगा या कोई और राज्य देख लीजिए आप, सबसे बड़ी कमजोरी आज की डेट में Congress की क्या है? संगठन। बहुत कमजोर संगठन है। गुजरात में कहते हैं कि राहुल गांधी नारा दे रहे हैं कि हम गुजरात में अगली बार हराएंगे बीजेपी को, और गुजरात के आठ राज्यों में जिला अध्यक्ष तक नहीं है, नीचे तो छोड़िए। महाराष्ट्र में संगठन कमज़ोर, हरियाणा में पोल खुल गई कि कितना संगठन हरियाणा में कमज़ोर है बीजेपी का, जबकि दस साल वहाँ Congress ने लगातार भी शासन किया था, Congress का संगठन कमज़ोर है। बहुत से राज्य हैं इस देश में, कम से कम आठ राज्य ऐसे हैं जहां Congress संगठन के नाम पर तकरीबन नील है, नील बटा सन्नाना है। पश्चिम बंगाल, उड़ीसा, बिहार, आप नाम ले लीजिए कितने सारे, तमिलनाडु, बहुत सारे राज्य हैं, मैं अभी नाम गिनाने लग जाऊंगा तो बहुत लंबा हो जाएगा, जहां संगठन बहुत चरमरा गया है। संगठन को मजबूत करना बहुत ज़रूरी है और इसके लिए सबसे अहम है मेरा अगला पॉइंट नंबर तीन जिसका मैं जिक्र कर रहा था कि पार्टी को अब चाहिए नया अध्यक्ष, नया संगठन महासचिव। जी हाँ, आप थोड़े से हैरान होंगे कि संगठन महासचिव तो दूर की सब कह रहे हैं, अध्यक्ष क्यों कह रहे हैं। मैं आपको बताता हूँ संगठन महासचिव क्यों नया चाहिए। ये आपको सबको मालूम है कि सबसे कमजोर कड़ी अगर कांग्रेस में इस वक्त कोई है वो है संगठन महासचिव के सी वेणुगोपाल। जो संगठन महासचिव संगठन नहीं खड़ा कर सकता पांच साल में, उस संगठन महासचिव का क्या काम। प्रदेश अध्यक्ष, प्रदेश प्रभारी इस्तीफे का ऑफर तो करते हैं, संगठन महासचिव तो वो भी नहीं करता। सिर्फ और सिर्फ एक काम करता है, राहुल गांधी की सुबह से शाम तक पूंछ बन के चिपका रहता है, इसके अलावा कोई काम नहीं है। अगर Mission 2029 के लिए तैयारी करनी है कांग्रेस को तो सबसे पहले इस सबसे बड़े छेद को भरना होगा। वो छेद है कमजोर संगठन महासचिव। जब तक संगठन महासचिव मजबूत नहीं होगा तब तक संगठन खड़ा नहीं हो सकता। लोग कह रहे हैं कि कांग्रेस को एक अमित शाह की ज़रूरत है। मैं कहता हूं अमित शाह की ज़रूरत से ज़्यादा ज़रूरी इस वक्त एक मजबूत, समझदार काम करने वाला संगठन महासचिव चाहिए, वो भी उत्तर भारत से, दक्षिण भारत से नहीं चाहिए। दक्षिण भारत में नहीं, पार्टी कमज़ोर उत्तर भारत में है। उत्तर भारत का नेता चाहिए जो संगठन महासचिव का पद भरे और के सी वेणुगोपाल जैसे लोगों से दूरी बनाए, उन्हें जरा कुछ और काम दे दे। लेकिन संगठन कांग्रेस में हो क्या रहा है कि राहुल गांधी अगर के सी वेणुगोपाल को पाल रहे हैं तो मल्लिकार्जुन खड़गे जो अध्यक्ष हैं वो आजकल एक नया चेहरा पाल रहे हैं। देखिए ये गुरदीप सप्पल, एक सरदार जी आपको दिखते होंगे कांग्रेस के ज़्यादातर फंक्शन में, मल्लिकार्जुन खड़गे इन्हें पाल रहे हैं। ये भी कोई ज़मीनी नेता नहीं है, पहले ही बता देता हूँ, ये कांग्रेस में आने वाले टाइम में एक बहुत तगड़ा बोझ बनने वाले हैं। ये रिटायर्ड ब्यूरोक्रेट हैं, यूपीए शासन में राज्यसभा चैनल हुआ करते थे, उसके सेक्रेटरी थे, ये आईएएस रहे हैं। जब इस सरकार से नहीं बनी तो रिटायरमेंट लेके कांग्रेस के साथ जुड़ गए। और ये आजकल आप देखोगे कि हर इंपॉर्टेंट मीटिंग में गुरदीप सप्पल बैठे रहते हैं। अगर राहुल गांधी के साथ के सी वेणुगोपाल बैठते हैं तो मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ गुरदीप सप्पल हर जगह बैठे रहते हैं। ऐसे लोगों से अभी से कांग्रेस को दूरी बनानी है। रही बात नए अध्यक्ष की क्यों ज़रूरत, मैं कह रहा हूँ नए अध्यक्ष की ज़रूरत इसलिए है कि मल्लिकार्जुन खड़गे को जब आपने अध्यक्ष बनाया था, आपको लगा था कि आपने एक बहुत शानदार चाल चली है कि आपने एक दलित चेहरे को, एक दलित बुजुर्ग चेहरे को अध्यक्ष बनाया है, बड़ी पार्टी का राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाया है, लेकिन उसका असर ग्राउंड में नहीं दिख रहा।
दलित Congress की तरफ नहीं आ रहा, उसमें असर नहीं दिख रहा। तो जब असर नहीं दिख रहा तो क्यों ना एक एक्सपेरिमेंट किया जाए। 2029 के लिए Congress को एक्सपेरिमेंट करने पड़ेंगे, बहुत सारे एक्सपेरिमेंट करने पड़ेंगे। उसमें एक एक्सपेरिमेंट मेरे हिसाब से है कि क्यों ना एक ऐसा चेहरे को Congress की कमान सौंपी जाए जो एक उम्मीद जगाता है। मेरे हिसाब से उसमें फिट बैठता है आज की डेट में। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं उन्हीं का नाम ले रहा हूँ, एक आइडिया दे रहा हूँ, कोई और चेहरा भी हो सकता है। मेरे हिसाब से कोई सचिन पायलट जैसा चेहरा Congress की कमान क्यों नहीं संभालता। अगर दलित मल्लिकार्जुन खड़गे के नाम आपके साथ नहीं जुड़ रहे हैं तो सचिन पायलट के जरिए युवा चेहरा आपके, युवा लोग आपके साथ जुड़ सकते हैं। सचिन पायलट पॉपुलर भी हैं युवाओं में। और दूसरी बात, ओबीसी समुदाय से आते हैं, गुजर हैं शायद तो ओबीसी से आते हैं। आपकी सारी पॉलिटिक्स ओबीसी के आसपास घूम रही है आज की डेट में राहुल गांधी की। तो क्यों नहीं सचिन पायलट जैसा नया चेहरा, ऊर्जावान चेहरा, युवा चेहरा पार्टी को देते हैं और पार्टी का चेहरा बनाते हैं। हो सकता है जब वहाँ कुछ दलित का फ़ायदा नहीं हो, हो सकता है इससे कुछ तो फ़ायदा हो, चाहे पाँच परसेंट ही फ़ायदा हो, कुछ तो फ़ायदा होगा। और दूसरी बात, उम्र है उसके पास मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ, उम्र की भी कुछ सीमाएं हैं। तो मेरे हिसाब से अध्यक्ष भी बदलना चाहिए अगर 2029 का मिशन को कंप्लीट करना है, और संगठन महासचिव तो सबसे पहले बदला जाना चाहिए Congress का। और इसी से जुड़ा मेरा अगला पॉइंट है कि अब वक्त आ गया है Congress में कि बुजुर्गों को बाय बाय कहा जाए और नए चेहरों का स्वागत किया जाए। बुजुर्गों को बाय बाय कहने का वक्त आ चुका है, जो लाइबिलिटी इस वक्त Congress में बन चुके हैं। आप कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक हर स्टेट में देख लीजिए, ये लोग डबल गेम खेल रहे हैं। आप देखिए, कश्मीर से आइए तो कश्मीर में आपके पास गुलाम नबी आज़ाद थे, जो लग रहा था कि डबल गेम खेल रहे हैं, वो टाइमली निकल गए। उसके बाद आइए पंजाब में अमरिंदर सिंह वही कर रहे थे, निकल गए। ठीक है, अच्छा हो गया Congress के लिए, वहाँ पर आइए। हिमाचल में आनंद शर्मा अभी भी आपके बोझ बने पड़े हैं, बाय बाय टाटा कर दीजिए। हरियाणा में भूपिंदर सिंह हुड्डा टाटा बाय बाय कर दीजिए। मैं इनके नाम इसलिए ले रहा हूँ कि आप सोचिए, जब विपक्ष के हर नेता पे ईडी सीबीआई की कार्रवाई हो सकती है, इनकम टैक्स की कार्रवाई हो सकती है, जो मैं ये नाम ले रहा हूँ इन पे क्यों कभी कोई कार्रवाई नहीं हुई? दस दस साल मुख्यमंत्री रहे हैं ये लोग। भूपेंद्र सिंह हुड्डा दस साल लगातार मुख्यमंत्री रहे। जमीन घोटाले को लेकर बीजेपी ने बहुत हल्ला मचाया था, लेकिन जब सत्ता में आया तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा पे कोई नहीं हुआ। फिर आप देख लीजिए अशोक गहलोत, फिर आप देख लीजिए कमलनाथ, फिर आप देख लीजिए टी एस सिंहदेव, फिर आप देख लीजिए अशोक चौहान। बहुत लंबी फहरिस्त है, हर राज्य में आपको ऐसा एक चेहरा मिल जाएगा। दिग्विजय सिंह, कितने ही चेहरे, पी चिदम्बरम, बहुत सारे चेहरे, जयराम रमेश, एक पूरी फहरिस्त है जिसमें मैं कुछ नाम तो मैंने लिखे भी थे शायद, अब मुझे याद भी नहीं है इतने सारे नाम। राजीव शुक्ला, सिद्ध, मैं तो उसका भी बात करूंगा, मैं तो कर्नाटका के चीफ मिनिस्टर की भी बात करूंगा, सिद्धारमैया। अब उनका भी वक्त आ गया है, अब उन्हें भी टाटा बाय बाय कहने का वक्त आ गया। कमान अब कर्नाटक की डी शिवकुमार के हाथ में देने का वक्त आ गया और डी शिवकुमार ने अभी बाई इलेक्शन में फिर साबित किया है कि संगठन रूप में वो कितने मजबूत है और बीजेपी की कमजोरी को बहुत अच्छी तरह भुनाना जानते हैं। सिद्धारमैया हो गया, जितना मुख्यमंत्री बनना था बन लिया, अब डी के शिवकुमार को कमान सौंप देनी चाहिए। तो इस तरह से इन सब चेहरों को टाटा बाय बाय करके जो अगली पीढ़ी के या नए चेहरे हैं वो देश के सामने दीजिए, ताकि देश को भी तो लगे कि हाँ यार नए चेहरे हैं, वही पुराने चेहरों पे लोग विश्वास नहीं कर रहे हैं Congress के। और कनेक्टेड, इसी से कनेक्टेड तीसरा मेरा पॉइंट, जो अगला पॉइंट है पांचवा, वो ये है कि देखिए पिछले एक साल से अगर मान के चले तो राहुल गांधी के आसपास Congress घूम रही है और राहुल गांधी वही दो तीन मुद्दों के आसपास घूम रहे हैं। एक अडानी का मुद्दा है, एक संविधान बचाओ का मुद्दा है, एक रिजर्वेशन का और जातिगत जनगणना का। मैं ये नहीं कहता कि ये मुद्दे नहीं चलाने चाहिए, इन मुद्दों को भी चलाइए, आपके पुराने मुद्दे, आपने इस पर काम किया है और सच भी साबित हो रहे हैं, लेकिन ये मुद्दे अकेले दम पर ग्राउंड में वोट में कन्वर्ट नहीं हो पा रहे, ये आपको कोई फ़ायदा नहीं पहुंचा पा रहे। इसलिए मुझे लगता है कि जो आप सिर्फ और सिर्फ एक जो ओबीसी को लुभाने में लगे हैं, उसके बावजूद ओबीसी आपकी तरफ आ ही नहीं रहा, हर जगह ओबीसी बीजेपी के साथ ही जा रहा है, तो क्यों ना कुछ और देखा जाए। आज की डेट में मुझे ऐसा लगता है कि Congress का जो एक पुराना नारा था ना, उस पर लौटने की ज़रूरत है। और वो नारा था, जात पर ना पात पर, मोहर लगेगी हाथ पर। ये नारा आपको याद है? Congress के साथ हर जगह ये नारा मिलता था लिखा हुआ, तब सब लोग Congress के साथ होते थे। मुझे लगता है ये जो आप कहते हैं ना कि बीजेपी हिंदू मुसलमान बांटने की कोशिश कर रही है, लोग सवाल पूछते हैं कि अगर वो हिंदू मुसलमान पे बांट रही है तो आप भी तो जातियों में बांट रहे हैं, आप भी तो ठीक है, वो लोग कहते हैं कि आप जातिगत जनगणना कीजिए, उस हिसाब से योजनाएं बनाइए कि किसका कितना है दीजिए, लेकिन इसको चुनावी मुद्दा क्यों बनाते हैं? लोग इसलिए विश्वास नहीं कर पा रहे कि भाई वो भी बांट रहे हैं, आप भी बांट रहे हैं, बात तो एक ही है, ये कोई अल्टरनेट तो नहीं हुआ। लेकिन जब Congress उनके बांटने की राजनीति को क्रिटिसाइज करते हुए कहेगी कि हमारा जो अल्टरनेट है, हमारा सोल्यूशन ये है कि ना जात पर ना बात पर, ना जात पर ना पात पर, मोहर लगेगी हाथ पर, मतलब हमारे लिए सब बराबर हैं, तो शायद वो पुरानी Congress की कामयाबी वापस लौट आए, जिस इस नारे ने Congress को कितने साल तक सत्ता में बिठाए रखा। ये पहचान थी Congress की। तो मुझे लगता है कि अब वक्त आ गया Congress और राहुल गांधी को ये जो ओबीसी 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 करते हुए दूसरे कोई कहीं हाथ से ना छूट जाए जो टिके हुए हैं, इसलिए ज़रूरी है कि इनसे बाहर निकला जाए। जो हैं वो तो रहेंगे ही साथ, हो सकता है ये सुनते हुए ओबीसी भी आपके साथ आ जाए। तो ये मेरा अगला सजेशन है। और इससे अगला सजेशन है मैक्रो इमोशनल नैरेटिव। अब आप कहेंगे ये क्या है, मैं बताता हूँ। देखिए, हिंदुस्तान में कहा जाता है कि लोग इमोशन पर वोट देते हैं, करप्शन पर वोट नहीं देते। आज तक करप्शन पे कितने चुनाव हुए और कितने चुनाव में जो है वो रुख बदल गया, करप्शन पे नहीं। सिर्फ 2014 को आप छोड़ दीजिए, 2014 एक्सेप्ट वो बिल्कुल एक्सेप्शन था, क्योंकि उस वक्त एक बहुत बड़े दलाल अन्ना हजारे ने हवा बना दी थी, उसको छोड़ दीजिए, बाकी कोई इलेक्शन भारत में करप्शन पे ना जीता गया ना हारा गया। यहाँ इमोशन पे, इमोशन पे लोग जो है वोट देते हैं। 2019 का चुनाव इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है, जब लोगों में एक देशभक्ति की भावना जगा दी गई थी पुलवामा वाले मामले को लेकर, वो इमोशनल पे लोग यहाँ वोट देते हैं। Congress ये नब्ज पता नहीं क्यों नहीं पकड़ पा रही। करप्शन पे नहीं वोट मिलता, अदानी के नाम पे वोट नहीं मिलेगा, लेकिन जब आप इमोशन पे, इमोशन का नैरेटिव खेलोगे तो इमोशन के साथ अगर आप मैक्रो लेवल पे उसको मैनेज करोगे, इमोशन मतलब सिर्फ हवा हवाई परत पे नहीं, ऊपरी परत नहीं, आपको नीचे गांव देहात तक इमोशन जो है वो नैरेटिव बनाना पड़ेगा, इमोशनल नैरेटिव। जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले एक वीडियो दिखाया कि एक पंचायत की सदस्यता कैसे, सब पंचायत के सदस्य कितनी दिमाग से जहरीली हो गई, कैसी बात कर रही थी, वो इसलिए हुआ कि बीजेपी ने अपना narrative macro level, micro level तक नीचे ज़मीन तक पहुंचा दिया है। अब इसको काटने के लिए आपको अपना इमोशनल नैरेटिव ज़मीन तक पहुंचाना पड़ेगा। इस पे काम करने के लिए बहुत ज़रूरी है ऊपर संगठन में कोई तगड़ा संगठन महासचिव और उसके नीचे राज्य में संगठन खड़ा होना, ना सिर्फ स्टेट लेवल पे, ना सिर्फ ज़िला लेवल पे, बल्कि ब्लॉक, मंडल, सब पंचायत लेवल तक सब खड़ा करना पड़ेगा आपको। और इसमें एक बहुत ज़रूरी है कि एक मरी हुई संस्था है आपकी, उसको ऊपर उठाना, उसको ज़िंदा करना पड़ेगा, वो है Congress सेवा दल। Congress सेवा दल को ज़िंदा नहीं करोगे तब तक आप जो माइक्रो नैरेटिव है इस पॉलिटिक्स को वहाँ तक नहीं पहुँचा पाओगे। दो तीन और हैं, जो तीन और हैं छोटे छोटे मुद्दे, वो भी मैं आपको बता देता हूँ जो मेरे पॉइंट है। दूसरा एक है, सातवां नंबर पे है मेरा, देखिए धर्मनिरपेक्षता पर कड़ा स्टैंड, ये बेहद ज़रूरी है। लोग ये बात करने लगे हैं, मुझे तो बहुत से लोग ये बोलते हैं कि अब नहीं चलेगा कि एक तरफ तो आप कहते हो कि भाई जो है बीजेपी बांट रही है, बांट रही है, बांट रही है देश को, लेकिन आप खुद वही सॉफ्ट हिंदुत्व की राजनीति करते हो, इधर भी जाना चाहते हो, उधर भी जाना चाहते हो, आपको लगता है कि हिंदू तो को बात नहीं करेंगे तो हिंदू वोट चलेंगे। इससे Congress को निकलना पड़ेगा। एक फर्म स्टैंड लेना पड़ेगा। इसके लिए धर्मनिरपेक्षता के मुद्दे पर जब तक आप अपना स्टैंड क्लियर नहीं करोगे, ये इंदिरा गांधी के समय तक था, क्लियर था धर्मनिरपेक्षता पे स्टैंड की यस मुसलमान के लिए भी Congress उतनी ही खड़ी है, हिंदू के लिए भी Congress उतनी खड़ी है, सिख के लिए भी उतनी ही खड़ी है। लेकिन इंदिरा गांधी की मृत्यु के बाद जो दिल्ली में दंगे हुए, सिख विरोधी दंगे हुए, वहाँ से लगता है Congress ने ये चीज़ अपना स्टैंड जो है धीरे धीरे बदलना शुरू कर दिया और वहीं से Congress का एक डिक्लाइन भी अगर आप देखें संगठन के तौर पर वो नीचे शुरू हुआ। हालांकि लोकसभा चुनाव में उस इमोशन में जो है वो Congress ने आज तक की हाईएस्ट सीट जीती, लेकिन वहाँ से डिक्लाइन शुरू हुआ। Congress ने अपना फर्म स्टैंड छोड़ा धर्मनिरपेक्षता पे और डिक्लाइन भी शुरू हुआ। मुझे लगता है अब ज़रूरत आन पड़ी है कि जिस तरह की चीज़ें हो रही है, जैसे ये वीडियो मैंने आपको दिखा जो संभल में हो रहा है, सब कुछ हो रहा है, इसमें राहुल गांधी हो, Congress अध्यक्ष हो, अब फर्म स्टैंड लेना पड़ेगा, चाहे वो सिखों का मामला हो, चाहे किसी का भी मामला हो, अब फर्म लेना पड़ेगा, फर्म स्टैंड लेना पड़ेगा। मैं ये नहीं मानता कि इस देश की पूरी जनता जिन्होंने बीजेपी को वोट दिया कि वो सब के सब जो है वो बीजेपी के नैरेटिव में आ गए हैं, बटोगे तो कटो, मैं नहीं मानता। लोग इसलिए उनको वोट देने बीजेपी को क्योंकि जो ऑप्शन आप दिखा रहे हो वो, वो ऑप्शन भी तो कोई अपना स्टैंड क्लियर नहीं कर रहा। बहुत सी इस, इस देश की बहुत जनता ऐसी है जो अभी आपको धर्मनिरपेक्ष दिखती है, जो चाहती है कि इस देश में शांति चाहे, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई से उसे कोई लेना देना नहीं है, वो अपने जीवन को शांतिपूर्ण तरीके से जीना चाहता है। तो ऑप्शन तो दिखाइए कौन है। अगर आप भी वही मंदिर की राजनीति करोगे, वही सब करोगे, तब नहीं चलेगा। इसलिए बहुत ज़रूरी है। और दूसरा आठवां मेरा मुद्दा है नए मुद्दे की तलाश। मेरा पॉइंट है कि नए मुद्दों की तलाश बहुत ज़रूरी है। जैसे मैंने पहले भी कहा कि अडानी, जातिगत जनगणना, संविधान खतरे में है, ये सब हो गया। इनके साथ अब नए मुद्दे तलाशने ज़रूरी है राष्ट्रीय। अगर आपको Mission 2029 देखना है और अगर आप विधानसभा चुनाव देखते हैं तो वहाँ स्थानीय मुद्दों को कैश ऑन करना बहुत ज़रूरी है, राहुल गांधी के लिए भी, प्रियंका गांधी के लिए भी, मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए भी। सिर्फ राष्ट्रीय मुद्दों पे आप विधानसभा चुनाव नहीं जीत सकते। और 2024 के जो चुनाव में मुद्दे चल लिए उन्हीं को आप खींचते रहोगे, खींचते रहोगे, खींचते रहोगे, नहीं चलने वाला। जब तक आप नए मुद्दे लोगों के सामने नहीं रखोगे तब तक आपकी गाड़ी फिर पटरी पे नहीं आएगी। और ये एक इलेक्शन में नहीं, हर इलेक्शन में नए मुद्दे लाने पड़ेंगे आपको। मेरा कहना यह है कि 2029 के लिए अगर आप नज़र में हैं तो उस पे काम करते हैं तो राष्ट्रीय नए मुद्दे लाइए। हो सकता है इस दौरान आप दो चार विधानसभा चुनाव हार भी जाएं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, वैसे भी हार रहे हैं, लेकिन आपको अगर फोकस 2029 पे रखा है तो उसको लेकर अगर काम करना शुरू करते हैं तो भी ठीक है। लेकिन आप चाहते हैं कि साथ में विधानसभा चुनाव भी आप जीतते रहें तो फिर विधानसभा चुनाव के में फिर वहाँ के लोकल इश्यूज़ को ज़रा तवज्जो दिया कीजिए, तभी आपकी बात बनेगी। जैसे हिमाचल लोकल मुद्दों पे लड़ा जीते, कर्नाटक लोकल मुद्दों पे लड़ा जीते, महाराष्ट्र और हरियाणा में फिर आप राष्ट्रीय मुद्दे ले आए, वहाँ आप पटखनी खा गए। और एक आखिरी जो मेरा मुद्दा है, आखिरी मुद्दा ये है कि Congress की एक बहुत बड़ी कमज़ोरी है, बहुत बड़ी कमज़ोरी वो है कि जो चमचे हैं, चमचागिरी में जो माहिर है, वो Congress में बहुत जल्दी आगे बढ़ते हैं। इसलिए चमचागिरी से ज़्यादा काम को सराहना ज़रूरी है मेरे हिसाब से। अब वो चमचागिरी किसकी करते हैं ये बताने की ज़रूरत नहीं है। सबसे पहली चमचागिरी हर नेता Congress में चाहता है कि नेहरू गांधी परिवार की चमचागिरी करें तो गाड़ी निकल पड़ती है। अगर वहाँ पहुँच नहीं बनती तो फिर मल्लिकार्जुन खड़गे की चमचागिरी, वहाँ नहीं बनती तो फिर के सी वेणुगोपाल की चमचागिरी, बल्कि मल्लिकार्जुन खड़गे से ज़्यादा के सी वेणुगोपाल की चमचागिरी आज की डेट में हो रही है, क्योंकि Congress में कहा जा रहा है कि de facto party K C Venugopal ही चला रहे हैं। और वहाँ भी नहीं बनती तो फिर क्षेत्रीय नेताओं की चमचागिरी करते हैं और उसी तरह से यहाँ नेता टिकट पा जाते हैं और फिर आगे बढ़ते हैं। ये नहीं होना चाहिए। जब टिकट बटे, जब जो है उम्मीदवार चुने जाएं तो उसका ट्रैक रिकॉर्ड देखा जाए कि ग्राउंड में क्या क्या किया है उसने। सिर्फ चमचागिरी के आधार पर, रिकमेंडेशन के आधार पर टिकट ना बांटे जाए तो भी Congress की बहुत सी हालत सुधर सकती है। तो ये मेरे कुछ पॉइंट थे, वीडियो थोड़ा लंबा हो गया, माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन ये बहुत ज़रूरी थे ये पॉइंट्स। अगर इस पॉइंट पे Mission 2029 Congress रखती है दिमाग में तो इन पे काम करना मेरे हिसाब से ज़रूरी है, और अगर नहीं करेगी तो फिर 34 के बारे में सोचना भी मेरे हिसाब से बेफिजूल है। नमस्कार।